तू ही जोती है चीवन की रोती है मेरा अम राही मेरा प्रभू सजदा करू सजदा करू सजदा करू चैप्रण से लूट जय मस्री की कैसे आप लो खुश है यह एप्ना थाप्हे तोड़ ऑास्के तो दिखाू टोड़ बत्ती हएँ शुवे थाउ शुवे से अगर बत्ती हएँ प्रभू बत्ती हएँ अब प्रात्ना करेंगे सची वग के लिए सुबा सुबा आपकी चर्णों में पोने के लिए आने के लिए धनिवादेश आपकी महीमा हमारी जीवन के दुआ सारे लोगों पर जो हमको देखरे परमिश उन सबो को तुआ आशिष्ट उनके जीवन के हर कमी गटी को निकाल हर जरूरत के मुताबिक आप उनसे मुलाकात कर वचन से बाते कर सारी महीमा तुझे देता हूँ इश्यू के नाम समाँचे सुन आउ गरहेंचे और सब ने कहा आमेन आयम पढ़ेंगे गिंती की किताब आठ उसका दो मिला आठ दो एक से पढ़ेंगे फिर यहुवा ने मुसा से कहा हारून को समझा कर यह कह कि जब जब तू दीपों को जलाए तब तब सातों दीपों को का प्रक्राश्ट दीवट के सामने हो इसलिए हारून की वैसे ही हो अर्थित जो आगिया यहुवा ने मुसा को दी थी उसी के अनुसार उसने दीपों को जलाया अवे दीवट के सामने उजया लाद और दीवट के बनावट ऐसा थी अर्थात यह पाया यह पाय से लेकर फूलों तक गड़ों हुए सोने के बनाए गए थी जो नमुना यहुवा ने मुसा को दिखलाया था उसी के अनुसार उसने दीवटों को बनाया उसके उपर लिका है दीपों को जलाना खोना दीपों? हमाराब रवलेशन एक उसका बारा और तेरा पकाश्चित वग के एक उसका बारा तब मैंने उसे जो मुझ से बोल रहा था देखने के लिए अपने मुझ फेरा आँ मैंने पीछे गुम कर मैं सोने की साथ दीवटों को देखा उन दीपकों की बीच में मनिश्य के पुत्र सदर्च एक पुरुशों को देखा जो पाओ तक कबस्त पहने वे चाती पर सोने का पंडुका पर बाले वे इरह मन कर देखते हैं साथ दीवटों स्वी और र कान से यह तर फिर साथ कि लिए स्वी थाने तर फिर में यहां एफ़ धा लिए खिली दों सब्सक्राइब कर जा एक्छ ए कर वाने और एंड अदुछा इस क्षब को और पिर्गम ट यह तर शर्दिशा तू यह थी साथ खिली सा फिलेद्टिविया ना दिका अगा दीवति देर मुझे और आपको दर्शाता है हम और आप जगत के जूती है अमेन हाललुया कमां जोर से बोलो मैं और आप जगत की जूती है जगत की जूती में कोई कमीगटी होना चाहिए तुम जगत की जोती हो जो नगर पहाड पर बसा हुआ है ये शुमसी हम से और आप से कहते है तुम जगत की जोती हो अगर किसी के पास धरती के लिए उत्तर है तो मेरे और आप के पास जाए जो नगर पहाड पर बसा हुआ है वो चिप नहीं सकता अलोग दिया जलाकर पहगामने के नीचे परंतु दिवट पर रखता है तब उससे घर के सब लोग प्रकाश पहुंचते हैं उसी प्रकाश तुमारा हुजियाला मनिश के सामने चमके वे तुमारे भले कामों को देखकर तुमारा पिता की आज स्वर्ग में है बढ़ाई करे हमारा आप चोती है दर के हमारी आशिश देकर दुनिया वाला जानने चाहे के हम में जो येशु है वो अद्भूत महान परा कर दुमारा अधिकतर विश्वासी को देखेगा तो कोई बोलेगा नहीं वो येशु का बेटा है मैं तीन साल के उमर में येशु मसी को ग्रहन किया हूँ कितनी विश्वासी को हजारों विश्वासी को मेरे भी आज बाने उसे देख के लगता नहीं कि वो येशु का बेटा है आज मैं आपको पहचान दिलाना जाता हूँ आप परमेशों की जोती है अगर वो जोती आप उसकी संतान है इस अंदकार भरी दुनिया में कोरोना भरी दुरिया में महामारी के बीच में रभू आपको और मुझे जोती के समान चमकाना चाता है आपकी चारो और अंदकार है उसके बीच में आप एक जोती बनाकर प्रभू आपको उठाए He wants to make you shine like a light He wants to fill you with His power Hallelujah Praise the Lord The light of this world will grow dim But the people of the world Or believers will never grow dim But they will be shining Don't agree with the things of darkness But we are always united with the lights सिर्फ आप जानने का मैं जोती हूं उस जोती के मुताबिक आपको चलने का है Only that you should know that you are the light and walk like children of light Efficio 5 उसका ग्यारा Efficio 5 Come on, जोर शे बलो, मैं जोती हूं Say loud, I am the light सूरी में कोई कमी गटी है, भाई He says, any lack in the sun The sun is given for so many years, 6-7 years, it's giving light and warmth Amen There's no lack there How much more God has created us, more better than the sun Ephesians 5, 11 Have no fellowship with unfruitful works of darkness But rather expose them There should be only light, no darkness within us and around us But it's shameful even to think or speak of those things Which are done by them in secret Their things are secretive and they're shameful But all things that are exposed Are made manifest by the light For whatever makes manifest this light Hallelujah How many fellows sing He is the light of the world He wants to shine upon you and me Amen First of all You and I are divine light You and I are divine light Divine means Ishwar ki prakash We are God's light Swargya prakash The heavenly light Hallelujah Hallelujah It's God's idea that we shine light It's not our idea It's God's idea that we should, you and I should light as a child He has a light in the world God instructed correctly Moses and Aaron about them There were seven lamps There were seven lamps stand in the tabernacle Amen Amen God commanded your forefathers to do so 1 Timothy 6.16 1 Timothy 6.16 Who alone has immortality And dwelling in unapproachable light Unapproachable light Unapproachable light Agambya prakash Such an unapproachable light In whom no man has seen Or can see To him be honor and everlasting power Amen He is filled with the glory He is wearing the glory He clothes the glory He himself is light He himself is light He himself is light He himself is light Psalms 104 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 too Psalms 104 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 जो उजियाले की चादर के समान ओडे रहते हैं, आकाश की तंबो के समान ताने रहते हैं, प्रकाश को वो ओडे रहता है, आप उसको छूएगे तो आप भी प्रकाश हो रहते हैं, अमें, मैं एक सवाल पूछने वाला हूँ, I wanna ask you a question, how many will answer? time लेजेगा, मैं उसका उत्तर कल दूँ, take time, tomorrow I'll answer you, इसका उत्तर देने वालों को cash award मिलने वाला है, whoever answers this question will get a cash award, उत्तर देने के बाद आपका Google payment gateway दीजेगा, ताकि आपका उत्तर सवाल रहेगा, तो आपका सवाल सही रहेगा, तो आपको cash award मिलने वालों को जल्दे से वचन में आएंगे, मैं सवाल कहां से उत्तपती से पूछने वाला है, उत्तपती एक कुछका तीन में लिखा है, जब परमिश्वर ने कहा, तो उजियाला हो गया, और परमिश्वर ने उजियाला को देखा कि अच्छा है, परमिश्वर ने उजियाला को अंधियार्य से आलग किया, यह एक भाग है और चौदरवा वाक्य में हम देखते हैं फिर परमिश्य ने कहा दिन को रात से अलग करने के लिए आकाश की अंतर में जोतिया हो वे चिने हो नियत समय और दिन और वश्या के कारण हो वे जोतिया के अंतर में पृत्वी का प्रकाश देने वाले भी ठहराएं अब वैसे ही हो पंद्रवा बाग Genesis 1.15 Genesis 1.15 And let them be for lights in the firmaments of the heavens and give light on the earth It was so Amen तब परमिश्यो को दिन पर प्रभुतर करने के लिए चोटी जोतियो को रात पर प्रभुतर करने के लिए बनाया And God made two great lights The greater lights to rule the day And the lesser light to rule over the night परमिश्यो ने उनको आकाश के अंतर में इसलिए रखा है कि प्रित्वी पर प्रकाश दे 17 वे बाग 18 तथा दिन और रात पर प्रभुतर करने के लिए उज्याले को अंदियारे से अलग किया God said in the firmaments of the heavens to give light to the earth To rule over the day and over the night When he said that there be light, there was light It was the third day Light from the darkness There we saw on the third day God made the light in the day What happened in the fourth and the fifth day? That was the truth that the third day was done What happened in the fourth day and what happened when the third day was done When the Prophet is the first day, then what happened? इस दोनों चीज़ के फरक हम को चाहिए कितना लोक समझा सामाल का? समझे हैं? अर एक बादा हूँ तो उजए आला हो गया उदर क्या हुआ और जब चौथे दिन में प्रभू बनाया तो क्या बनाया उतर दो वापस बोलता हूँ तीसरा वाक्य में क्या हुआ और चौथे वाक्य से लेकर आगे हम देखते हैं चौथा दिन में जो तिया और बनाया, जो भी बनाया, उसमें फरक क्या है, बताने का. I want to know, what on the third day when he said, उसका उत्तर में आज जो बता रहू हूं उसमें है. And on the, when you come to the 14th and 15th following verse, what is that light? तीसरा वाक्य में क्या हुआ, और चौदवा वाक्य में क्या हुआ? What happened in the verse 3 and what happened in the verse 14? You have to identify the difference. उत्तर देने का. You have to tell me the answer. समझ में आया? Did you get it? अगर नहीं समझ में आया, तो सवाल पूछेंगे, वापस हम meeting के बाद आपको comment करेंगे. If you don't know the, खल इसका उत्तर में देने वाला को. Tomorrow I'll give you the answer. कितनों समझ नहीं? बहुत गौछ से समझ नहीं? बहुत गौछ से समझ नहीं? तभी आप मेरे पीछे आएंगे, तो तभी उस सवाल को उत्तर देगे. If you follow it, you follow me, you will get the answer. Amen. उत्पती ती में लिका, वो एक के तीन में लिका है, उजयाला हो तो उजयाला हो गया, प्रगट हो गया. God said that they be light, and light was manifested. जो सूर्य चंदरमा सब कुछ बनाया, God who created the heavens and the sun and the moon, Hallelujah! वो जोतियों का परमेशन है, वो पसंद करता. He is the father of light. He likes it. वो सूर्य चंदरमा तारों की जोति से प्रसन है, इसलिए वो जोति से खुश है. He liked the sun, the moon, the stars and the light. He was so happy with light. उस ही तहला है, उसने मुझे और आपको जोति जैसा बनाया. So see he made you and me as light. ये शुमसी जोति का परमेशन है. Jesus is the God of the light. अंदकार का अंदकार का ईश्वर है, शैतान. ये दुनिया पुरी अंदकार में है. शैतान की हातों में है. शैतान की हातों में है. हम और आप सोए पड़े हैं. You and I are sleeping. क्या हम चाहते हैं कि जिस परमेशन ने हमें जोति बनाएं, दुनिया के सारे लोगों को जोति बनाएं? God who made you and I light, will we want that world should also be in light? यहनानाट उसकी बारा. John 8, 12. यहनानाट बारा. John 8, 12. यहनानाट बारा. यहनानाट बारा. यहनानाट बारा. जगत की जोति मैं हूँ. जो मेरे पीछे हो लेगा. वो अंदकार में नहीं चलेगा. परन्तु जीवन की जोति पाएगा. क्या आप एशू के पीछे चल रहे हैं? अब आप एशू के पीछे चल रहे हैं. आप अंदकार में नहीं हैं. आप जोति में हैं. आगस्ता में वो जीवन देगा आपको अगर उस जोति को पकड़ा है तो आपकी बिमारी वाला जिन्दगी निकलकर आप चंगाई वाला जीवन पाएंगे वो जीवन की जोति पाएगा कौन जीवन की जोति पाएगा जो येशु के पीछे चलेगा कुछ वो जोतियों का परविश्वन का पर्मिश्वन है वो जोती ही जोती है उसके पीछे चलने वाला जीवन की जोती पाएगा फिर आगकी जीवन की परिशानी कि सारी उतर यू निकल आएगा यहना नौ उसके पांच जब तक मैं जगत में हूँ तब तक जगत की जोती हूँ ये शुमसी कहता है जब तक मैं जगत में हूँ जगत की जोती हूँ इसलिए ये शुमसी कहा मैं जा रहा हूँ मैं तुझे आनात नहीं चोलगा तुझे एकेला नहीं चोलगा तेरी मदद के लिए एक पवितरात्मा को बेज़ोगा और जो पवितरात्मा को ग्रहन करेगा यानि कि जो येशु मसी को ग्रहन करेगा उसके अंदर जगत की जोती यानि कि पवितरात्मा आएगा और फिर परमेशन कहता you'll become the light of the world how if you understand Ephesians 6, 12 Ephesians 6, 12 Ephesians 6, 12 I'm going forward to the word Ephesians 6, 12 Ephesians 6, 12 For we do not wrestle against flesh and blood against the principalities against powers against the rulers of the darkness of the sea against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places because you're the light the darkness will come to fight with you they don't want you being a light and getting the blessing you are separated Colossians 1, 13 Colossians 1, 13 Colossians 1, 13 He has delivered us from the power of darkness translators in the kingdom of his dear son in whom we have redemption to the plan of forgiveness of sin He has brought us from the power of darkness He has brought us from the kingdom of light Now we are not in the darkness We are in the light Therefore like that light we must shine When people see us, they should not see us but they should see the Lord God will manifest good works from us so that people will see God in us You are the light of the word Again and again God is saying You are the light of the world You are the solution to the worst problem You are the light A city that is set on the hill cannot be hidden Say I will not be hidden My time has come to be manifested My time has come to be manifested Because everyone is the business that you are carrying on Everyone in the business should know Jesus is the Lord Because they should know that Jesus is the Lord Jesus is your light That Jesus is your light I am being the light and draw many people towards the light Babi Tratma Mere and other people He will attract people to Jesus In the similar manner, let your light shine before the world If you are the light, you should definitely shine before men Say I am the light, therefore I should definitely shine before men God wants to make you shine When we have any fellowship with the light When you are connected with the light If he is the light, you will also shine the light They will see your good words and glorify your father in heaven Say loudly, I am the light Holy Spirit lives in me Holy Spirit will draw the light from me The rays of light will draw through me Many people see the rays of light and come towards Jesus I will not boast in myself I will boast in the Lord 1 Peter 4, 14 If you are reproached for the name of Christ Blessed are you Spirit of glory and of God rest upon you When something happens, don't curse God Thank God The glorious days are coming for you The spirit of glory rests upon me He will not leave me nor forsake me Hallelujah Matthew 6, 22 Matthew 6, 23 Matthew 6, 23 The eye is the lamp of the body The lamp of the body is the eye If therefore your eye is good, the whole body will be full of light The most important part of your body is your eye So you take care of your eyes What you are seeing When no one is there, what are you watching the TV? If evil will go inside, evil will come forward If wholeness goes in your eyes, wholeness will reflect from you Say Lord, when I close my eyes in the night Let me see your glimpse Always put the blood of Jesus on your eyes Let the blood of Jesus bring wholeness into your eyes Your sight will be holy Take care of your eyes, your entire body will live holy If your eyes are bad Many people do adultery Many people do adultery Many people do gossip Many people do evil Why? First they see, they have an experience Then they bring it to work Always run away from darkness Some says Some one wants Blesses the man who walketh not in the counsel of the wicked Blesses the man who walketh not in the counsel of the wicked If you walk in the counsel of the wicked You'll become like the wicked If you stand the way of the sinner You'll become a sinner But they live in the counsel of the wicked Blesses the man who delights in the counsel of the wicked Do you meditate on God's word Or on the TV Serials You'll become a sinner To get blessed saying you need the word of God Merited on that He's like a tree Planted by the rivers of living water The rivers of living water Bring forth fruit in two seasons His leaves shall not wither Therefore whatever he does He shall prosper How many of you want to be successful? In the word of God Like the tree planted by rivers The tree planted by rivers The tree planted by the streams of living water Will be filled with freshness So also you to be filled with it Amen Say I am the heavenly light Say I am the heavenly light Come on Joshi Say I am the heavenly light Why? Because God is in the heaven And he is shining through me I am the heavenly light I am the heavenly light You are dignified light You are dignified light Oocca Adarnia Adarnia Prakash You are very dignified light Come on Joshi Say I am a dignified light Hallelujah Praise the Lord Praise the Lord God made the different talents in you Is amazing Adarnia طور سے He has created you amazingly Of God dignity Maybe nobody has given you dignity But the coming days All will give you honor They will know your value Hallelujah You are not cheap You are the children of El Shaddai The excellent God You are the children of excellent God Hallelujah Hallelujah When you see the lambs stand They are made of gold Nirgaman 25 Ushki 18 Exes 25 18 18 Did you get it? Sona ڈالか And you shall make two cherubims of gold Of hammered work You shall make them At the two ends of the mercy 31 Seh Padha To So we will see What is made of gold What is made of gold What is made of gold So we will see From 31 Onward You make a lamp stand Of pure gold Ginti 8 Ushka 4 In Numbers 8 4 Dibat And binawat Now the workbench of the lamp stand Was of hammered gold From its shaft to its flower Was hammered work According to the pattern Which the Lord has shown Moses He made the lamp stand Amen Amen In the New Testament God has given a value of us Of gold and silver God's glory is shining upon us He has kept a value upon me God's value is upon me Do you know what is his value upon me? Do you know what is his value upon him? Do you know what is his value upon him? The value that gives you जो देता है वो कुछ भी नहीं है जो परमिश्वर आपके उपर वैल्यू रखा अगर आप वो पैचानेगा अब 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 भूद चिन चमतकारी धर्ती में करेगा आप राश्ट्रों के लिए आश्षिशे आप नेताओं के लिए आश्षिशे इश्या के किताब साथ उसके एक से तीन खितने लोग यह वचन पढ़ा है ओठ प्रकाश मानो क्योंकि तेरी प्रकाश आगया यहुवा का तेज तेरे ऊपर उदय हुआ गाँ जो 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 बो यहुवा का तेज परमिश्य की तेज मुझ पर उदय हुआ Deekh Pritwi par Tu Andiyala सार डुनिया में Andiyala चाया हुए Corona Virus से डरे हुए यहुवा क्या करेगा Government को मालुम नहीं jemand is shaken Deekh Pritwi par Andiyala और Raja Raju को यह लोगो पर घोर Andakar चाया हुए God behold the darkness shall cover the earth and deep darkness of people परन्तु तेरे उपर यहोवा उदै हुआ है उसका तेज तुछ पर प्रगट हुआ है और जो शो बोलो येश्य मसी मुझ पर उदै हुआ है उसका तेज मुझ पर प्रगट हुआ है जाती जाती तेरे पास प्रकाश के लिए और राजा राजा तेरे आरोन के प्रताप के लिए आएंगे राज्य तेरे आरोन के प्रताप के लिए आएंगे जो चो बो प्रभु के तेज मुझ पर प्रगट हुआ है जाती जाती तेरे पांस आएंगे प्रकाश के लिए राज्य तेरे आरोन की प्रताग की ओर आएंगे पाच्यों बाग किया तब तु इसे देखेगा तेरा मुख चम्पकेगा तेरा हिर्दे थरतरा आनन से भर जाएगा ए भाई आनन से भरो ना तेरा हिर्दे आनन से भर जाएगा इस अवस्ता में, इस परिश्च्टी में हम को आनंद से बिरने का है प्रभु की आनंद मेरी ताकत है नालुया मेरी ताकत संसार में ये शू है मेरी ताकतнутьсяर में ये शू है मेरी ताक बुल जानन हर एक दिन में वो मेरा सहारा है वो मेरा आनन वार एक दिन भी वो मेरा सहारा है तेरा हिरदय थरतरा और आनन से भर जाएंगे क्योंकि समुंद्र की सारा धन और जाती-जाती के धन संपती तुछ को मिलेगा वो मेरा आनन वाला एक दिन भी वो मेरा सहारा है के धन संपती लोग मैनत करेगा आप उस आशिश को पाएंगे आपको मालू में इस्रेली लोग जब बंदिगर से निकाला घर घर से सोना वो उनके खुद देखकर वो सोना लेके बाहरा है ए भाई या वैल आप और हम पैसा के लिए मौताज नहीं है हमारा प्रभू हमें पैसा से माला माल करेगा ताकि हमें कोई चीज की कमी घटी नहीं हो जाएंगे अज़ आगे पन्य नहीं होगे अज़ आगे पन्य नहीं होगे आगे आगे पन्य नहीं लिखा है पराने वाला दिन आप जो प्रभू आपको आधर दिया है वही लोग जसने थुक्राया है वह आपको आधर करेगा वही खाले नहीं वो प्रभू के पीछे चरेगा आप जोती होकर प्रकाश देते जाओ आप मुफ में पाया, मुफ में देते जाओ प्रभू आपको आधर और सम्मान देने वादा हाथ उटा के बोले धनिवादेश पहला बात हमने क्या बोला आप स्वर्गिया जोती है दूसरा आप आधर्निय जोती है थीसरा आप डेकोरेटेड जोती है यानि की सजाया वाला जोती है परमेश्वर आपको ब्यूटिफुल बनाया परमेश्वर आपको खुबसूरत सजा रहा है He is making you, covering you with His beauty. आपको जो कुछ परमेशु बनाता है, अच्छा बनाता है. Whatever He makes you, He makes it beautiful. Even Lucifer, जो शेतान था, उसे कुपसूरत बनाया था. Even Lucifer, who has become Satan now, was very beautiful angel. प्रभु कवच्चिन कहता है. God's word says it, He is the angel of life. प्रमेशु जो भी बनाता है, जो भी सिष्टी करता है, वो खुपसूरत बनाता है. Because whatever God makes, He makes it beautiful. क्योंकि वो प्रमेशु खुपसूरत का प्रमेशु है. Because He is a God of beauty. जो कुछ उस तंभू में रखते थे, वो प्रमेशु की स्वभाव को प्रगट करता है. Whatever was kept in the tabernacle was always reflecting the nature of God. वो भो भी लांबस्टन होने रे, वे लांबस्टन, वेडी होने रे, बी अल्चर, सब कुछ, वो प्रमेशु की महीमा करते थे. Everything was glorifying God. वो जो भी नाचूरल है, फ्लावर्श को देखो, कितना कुपसूरत है. Anything which is natural, for example, the flowers, the blossom, they are so beautiful. आपको इतना कुपसूरत बनाया. God has made you so beautiful. वो भूद खुश है आपसे. When God sees you, He's so happy. इसलिए आप अपने आपसे नाराज मत हो. So don't be angry with yourself. कैसा है, क्या है? What kind of person I am? काला है, बोरा है, बोरा है, तिंगा है, I'm dark, I'm fair, I'm short, I'm tall. वो गाना है, ना? I don't know. वो गाना एक है? याद है? काला है, ना? चोटा हो, काला हो. कैसे भी हो. कैसे भी हो, उसने बना, रभ ने बनाया. Okay. याद करके हमको याद दिलाओं कालो लेके आगे. Just remind me, I'll sing it tomorrow. आप और अपरम परमिश्व की काला है. से अलग है. There are so many multitudes of people, yet we are all so different. आप अपने आपको हमेशा देखकर प्रभु को धनिवात करे. When you look at yourself, always thank God. आप उस घर में हैं क्योंकि प्रभु ने आपको उस घर में रखा है. God has kept you there because He kept you in that house. आप उस नौकरी में हैं क्योंकि प्रभु ने आपको रखा है. You are in that job because God kept you there. Amen. आप प्रभु की कला है. You are God's masterpiece. Ephesians 2 का 10. क्या हम उसके बनाए हुए हैं? We are God's workmanship. अब मसी येश्व में उन भले कामों के लिए सिज़ा गया हैं. जिनने पर्मिशन ने पहले से हमारे लिए करने के लिए तैयार किया है. Amen. प्रभु ने हमें बना के रखा हैं ताकि हम उन कामों के करें जो प्रभु हमारे लिए रखा है. God has created us to do those work which God has already prepared for us. Come on, आप बोलिए मैं खुबसूरत हूँ. Say I am beautiful. I am extraordinary. इसलिए हम हमेशा बोलता है. Therefore I always say मेरा परमिशन आद्भूत है. My God is awesome. वो मुझे आद्भूत बनाया. He has made me awesome, amazingly. ताकि मैं आद्भूत काम करें. ताकि मैं आद्भूत काम करें. Let me say it again. मेरा परमिशन आद्भूत है. My God is amazing. वो मुझे आद्भूत बनाया. She made me amazingly. So I may do amazing work for Him. जो मैं कर सकता हूँ, आप नहीं कर सकता हूँ. जो आप कर सकता हूँ, जो आप कर सकता हूँ, मैं नहीं कर सकता हूँ. You can't do what you can do, I cannot do. इसलिए जो आपको करने का आप करीं, जो मुझे करने का मैं करूँ. What you have to do, you do. What I have to do, I will do. और सबसे बड़ी बात, सारी बात तो एक ही चीज होता है, प्रभू की महिमा होने के. अब आ, for everything, the Lord should be glorified. Ezekiel 16, 10. Ezekiel 16, 10. Ezekiel 16, 10. Ezekiel 16, 10. Did you get it? फिर मैंने तुझे बूटेदार वस्तर सुष चमड़े की जूतिया पहरा है, और तेरे कमर में सुच्छम सन बालदा है, तुझे रेशमी कपड़ा उड़ा है. I clothed you in embroidered cloth and gave you sandals of badger skin. I clothed you with fine linen and covered you with silk. Amen. Amen. प्रभू अद्भूत तोर से बना है. God has created you amazing. He has made you amazing. अब मत कोशो. Don't curse yourself. दूसरे क्या बोलता, मत सुनो. Don't think what God is saying. Think what God is saying about you. God has made you amazing. बोलो धनिवादेशू, मुझे आपने अद्भूत बना है. आप जोती के समान बनाएगे. You are made like the light. You are designed the light. You are a designed light. First one. नहीं, पहला वाला तो क्या बोला था? You are divine light. You are a divine light. दूसरा बादे, you are dignified light. You are decorated light. You are designed light. पांशोबा. Okay, time नहीं, मैं जल्दी से आगे बढ़ रहा हूँ. I'll quickly go through it. जल्दी से लिखो, you are designed light. You are a design light. पहला कॉनुतियों 2 उसका नाउ. 1 कॉनुतियों 9 एफिश्यों 1 उसका ग्यारा. दूतरा पत्रों से 1 उसका उनिस. लिख रहे हैं? बचनलिक के बाद में आप पढ़ी है. आप designed किया है. 2 पिटर 1.19. आपको decorate किया, आपको design किया. God is decorated. He has designed you. परमिश्रप का pattern आप पर लगा हूँ है. God has put his pattern, his chop. मुसा को जब lamb stand, यानि की जोती बनाने के बोला, जो lamb stand बनाने के बोला, मुसा को उसे pattern दिया था, कैसे बनाने के बनाने के लिए? जब नुह को जहाँ बनाने बला, तो नुह को सब pattern दिया था, जहाँ बनाने के लिए. अगर जहाँ के लिए pattern दिया, कितने अधिक प्रभू मुझे और आपको पैटन में बनाया? See, when God instructed Moses for a lamp stand, and he made his pattern, he gave him already a pattern for it, design for it. And for Noah, he gave a pattern of the ship. How much more God had made you and me with a pattern, with a design? आपको नहीं मालूम कितना प्लान प्रभू आपके किया है? क्या योजना से प्रभू ने आपको बनाया है? नहीं, दर्ती बनाने से पहले प्रभू आपकी योजना करके आपको रखा है. Even before the foundation of the world, God already designed and planned you. उस समय को इस्तमाल करो. ताकि प्रभू की महिमा हो. So the name of the Lord will be glorified. And thousands and thousands of people will come to Jesus. You and I are eternal, anankाली दिवते. दुनिया की सारी जोती बुझ जाएंगे. All the things, the lamps of this world will vanish. Even सूर्य भी एक दिन बुझ जाएंगे. Even the sun will extinguish. और हमको और आपको अनंकाल प्रभू चमकाने वाले हैं. But you and I are going to have a, we are going to shine everlasting. भाजन सहिता 119 उसका पांच. Psalm 119 उसका 105. Psalm 119, 105. किता लोग समझे हैं मैं क्या बता रहा हैं? How many of you understand what I am telling? Come on, जोच चो बोलो, कुछ नहीं समझा तो भी भी बोलो, मैं जोती हूँ. 119 उसका 105. And if you don't ask, I understand. Your word is a lamb to my feet. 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 Your word is a lamb to my feet and a light to my path. Your word is a lamb to my feet and light to my path. Your pattern is according to God's, आपका अधार. It is according to God's plans. अब वो तभी प्रकाश होगा जब वच्चन के साथ आप मिल जूल जाएंगें. It will only be fulfilled when it is completely done with the word of God. निती बच्चन चार उसकी अठरा. In Proverbs 18. सूर्य को देखा है? Proverbs 4.18. 4.18. 4.18. परंतु धर्मियों का चाल उस चमकती हुए जोती के समान है. The path of the righteous is like shining sun. जिसका प्रकाश दुपार तक अधिक अधिक बढ़ता जाएंगें. Shining under the perfect day. Amen. Look at the sun and the dawn. It is so light. But the sun is going brighter and brighter. आपको प्रभू ऐसा design किया कि निरंत। इसलिए प्रभू बलता है, आशिश पे आशिश, मैमा पे मैमा, मैं तुझे ले चलूँगे. क्या प्रभू के साथ चलने के लिए तयार है? God has designed you in such a way so that you shine brighter and brighter and brighter day by day. Amen. Are you ready to shine in that manner? God has designed you in that way. आप निचला स्थरों के लिए नहीं. You are not for the lower level. आप उचाईों के लिए. You are for the higher level. आप मुर्गी नहीं है, आप उकाब है. You are not a chicken, you are an eagle. इसलिए आप उकाब जैसा उडने का है. So you are to fly like an eagle. एक बार उडने के लिए लेवल तयार किया तो वो लेवल से नीचे महीं आने का है. Once the level has been made for the eagle, you cannot come down. आपको प्रभू उस तरह design किया है. That's the way God designed you. आखरी बार आपको daily जोती बनने का है. Last of all, you should daily be a light. हर रोज मैं जोती होने का है. Every day I have to be a light. जोती घड़ता नहीं, जोती बढ़ता है. The light doesn't decrease, light increases. जिस तरह अंदकार बढ़ता है, उसी तरह जोती भी बढ़ता है. Just say the darkness increases so much more than that, the light increases. Amen. उरह हम देखते हैं, आरवन, दिन रात वो जोती को बढ़ाने के लिए लगा रहता है. We see that Aaron as a priest would always continue to see that the lamp is lighted day. अलीब को crush करके oil डालते रहता था कि वो जोती चमकते रहता है. The olives is to be pressed and crushed to extract the oil to be put into the lamp. Leviticus 24, उसका एक से चार हमने पढ़ा था, वापस परताने लिख कर रखो. Leviticus 24, 1-4. उसी तरह प्रभू मुझे और आपको जोती बनाया है. जोती की ingredient कम नहीं होने का वो बढ़ते रहने का है. वो तभी होगा दिन प्रती दिन पवित्रात्मा हमें बढ़ते जाएगा. इसलिए प्रभू हमें पवित्रात्मा दे, प्रभू हमारा कितना ख्याल करता है? प्रभू हमें प्रती दिन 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 प्रती दि प्रभु में बढ़ाएगा दुनिया की जो हमारी जरूरत है वुसमें प्रभु में बढ़ाएगा in the needs of the world everything हमेश्या के लिए आप प्रभु की जोती और महिमा है प्रभु आपको अश्षिष करना चाहते God wants to bless you प्रभु आपको श्याइन करना चाहते तारों के समान आपको चमकाना चाहता है इशेया के साथ उसका उनीश और बीश फिर दिन को सुरिय तेरे उजियाला न होगे ना चाननी के लिए चंदरमा परंतु यहुवा तेरे लिए सदा का उजियाला तेरा परमिश्व तेरी शोबा ठहराएगा 60, 19 60, 19 says the sun shall no longer be your light for day nor for brightness shall the moon give light to you but the Lord will be to you an everlasting light in your God your glory those people who sit in darkness you are the light in this world so many people are full of darkness and depression they are looking or searching out who will save us तेरे गुभाजूं में बहुट से लोग परिशान है आत्मातिय करने बाइटे हैं around you there are so many who are worried they want to do suicide तो पहचानने वाले काई लोग आत्मातिय के लिए बाइटे हैं people who know you, recognize you or are just waiting to suicide आपको जानता है प्रभू आपको जोती बना है ताकि वो अन्दकार में बैठी हुए लोगों को जोती और प्रकाश में लेके आरे वो मौत से उन्हें आजादी आप दिला सकता है वो तभी होगा जब आप एशु का नाम लेए आपको देखने से बोलना नहीं आपका नाम पर भोलने का येशु वाला है लोग आपको देखकर बोलना चहिए ये प्रशन का उत्र देने वाला है लोग आपको देकर बोलना चाहिए बोज हटाने वाला है जीवन को हलका करने वाला है परिष्पितियों के बीच में ये उत्तर देने वाला है क्योंकि आप जोती है आप स्तूती और आरादना में प्रभु के साथ गुसे रहगा आप जोती और महिमा में बरते जाएंगे आपका डिसाइन में और खुबसूती होगा जब आप वच्चं को मिलाएगा और पवितरात्मा से भर जाएंगे पवितरात्मा आपके अंदर है आपको उसे इस्तमाल करने का है हमेशे आपको conscious होने का है पवितरात्मा मेरे साथ है मैं ये केला नहीं आपकर रिवचन पढ़ता हो पहला तो इसलो नहीं हो इसका पाँच का पाँच I am reading the last word 1055 कितने लोग सुन रहे हैं ये क्या प्रसुब लग संजहने मैं दृति हो I am the light मैं चमकने बाला जोति हो I am the shining light मैं सञाय गय जोति हो I am a decorated light मैं तेजस बाला जोति हो I am the glorified light 1.aches World 5 1055 क्योंकि तुम सब जोतियों की संतान है दिन की संतान हो हम ना रात के हैं ना अंदकार के हम जोति के संतान we are the children of the light येश्यू मेरा डैडी है मैं येश्यू का बेटा हू I am his son किते लोग सुन रहे हैं किते लोग समझा मैं जोति हूँ I am the light I am the light of God I am a dignified light I am decorated and designed light I am always walking the light I am decorated light अगर आप इन बातों को समझेगा एक दिन भी आप निराश्नी रहेंगे you will not be disappointed for one day you will not be sick for one day God has made you so wonderfully ताकि आप अद्भूद करें and that you may do amazing things I am pratna shall we shall we send our life to God again that was an amazing word अद्भूद वचिन था which our pastor shared with us we know we are the light of the world but we never knew the specification the way God has made us a light we learn about the four lights that we are first we are the divine light second we are the dignified light third we are the decorated light हम सजायवाला जोती है fourth we are the design light हम डिसायवाला जोती है how wonderfully God has planned our life कितनी अद्भूद तोर से प्रभू नी हमें सजा करना चाहता and how much God wants to bless us कितने अधिक परमिशुर आमें आशिष करना चाहता because He loves us so tremendously क्योंकि वो अद्भूद तोर से हमें प्रेम करता हूँ आपको दौलत, तंदुरुस्ति और चंगाई से बरना चाहता सब कुछ से बरना चाहता hallelujah आई अपनी जीवन को समर्भूद आई अपनी जीवन को समर्भूद हो सकता आप बकट के नीची अपनी आपको छिपा करके आप सोचता है कोई मुझे नहीं जाने में विश्वासी हो आप परिवार से ड़े वुए हैं मै भी एक Catholic परिवार से आया हूँ आप पर्म्परम पर विश्वास करता थे, सच में प्रभू पर विश्वास लेका मैं में येश्व मस्य थी के पास है सब मेरा विरोध किया मेरी माबाप मुझे श्राप देते थे वाव मुझसे वो बहुत गुश्रे थे और वो छोड़ पहुंचा था क्योंकि मैंने उनकी परंपरां को छोड़ कर एश्यू मसीख के पीछे निकल पूला मैंने अपने जीवन में निरने लिया मैं एक जोती के समान चमकना चाहता हूं मैं अपनी माबाप से सब कुछ से ज्यादा प्रभू येश्यू से प्रेम करता हूं क्या आप येश्यू मसीख से प्रेम करते हूं प्रभू आपको चमकना चाहता है क्या आपका जिंदगी आप जानते हैं चमकते, चमकते, चमकते रहें, जिस दिन में येशु मसी को जानने लगा, आज तक, अपर मिश्यन मुझे कितनी चमकाया है, अच्छी सरकारी नौकनी मिला, मुझे ऑफिसर बनाया, अच्छा पती दिया, और खुद का घर दिया बिना पैसे के, खेंगे अउन खाल, घुद का घरी दिया, ओबी मुफ में, कितनी बाते, अगर लिखना चाहो तो वॉल्यूम्स किताब उंको हम लिख देंगे, आप कितने अधिक वह मुझे चमकाता है और चमकाता है, आप परमेश्य की लादला है आप हसेंगे थोड़ा आप जगत की जोती है अपनी जीवन को समद्टी क्या परिवार सोचेंगे, बोलेंगे, लोग क्या कहेंगे आपनी जीवन को समर्खपन करता हूँ, एक जोती के समाँ आई हम परात्ना करें अपनी आखों को बंद करें और परात्ना करें सुर्ग पिता ये अच्छी वच्छन के लिए धनिवाँ आपने हमें आद्भूत तोर से बनाया और हमें ऐसा जोती बनाया ताकि हम चमकता रहें आपने हमें सजाया अद्भूत तोर से धनिवाँ और आपने हमें डिवाइन इश्वर ये ताकत से और सोना से बनाया धनिवाँ दुनिया मुझे आदर नहीं देती पर आप हमें आदर और सम्मान दिया धनिवाँ हम आपके बेटे हैं आप हमारा डैडी है प्रभूत सबों को तू आशिष्क हो सकते हैं लोगों को शत्रू अंधकार में ढखेल रहे हैं आप उन्हें अंधकार से जोती में ले किया आप समय आगे हैं लोग अंधकार के राज्य से निकल कर जोती के राज्य में हैं कोलिशियों एक तीन कहता है और लोगों को प्रकाश में लेकिया प्रभुज़ उनकी आँखों की समझ को खोल दे प्रभुज़ आ दूसरे कुरिंटिय चार उसका चार और पांच कहता है हमारी दिलों में परमिश्व ने घोशना किया कि उसकी जोती चमके ताकि हम उस जोती को जाने प्रभुज़ और हम उस जोती बन सके प्रभुज़ धनिवाद एश्यू हम सबो को आशिश करते हैं हम जोती के समान चमकेंगे प्रभुज़ कुछ भी बात ने कोई भी हमें रोक नहीं सकते चमकने के Thank you, Father. In Jesus' name we pray. Amen. Heavenly Father, we thank you. We bind the spirit of darkness in Jesus' name. Every coronavirus, your disease, be destroyed in Jesus' name. Plagues and peasant be destroyed in Jesus' name. Lord, heal every sick people. Lord, we bless all our viewers. If somebody is sick in the midst of us, right now, touch and heal them. Let your healing power flow upon them. As a person is watching you. There is always sickness coming and going. My God's eyes are fixed upon you. You will receive healing now. I command the sickness, that allergy, that fever, the cold to just be destroyed in Jesus' name. God is touching your nose. The healing power is flowing upon your body. Receive it and say, thank you, Jesus. This place, the healing power is flowing. Here, right now, the healing river is flowing. The healing power is flowing. Whatever your sickness is. My Jesus wants to heal you. He will not be partial to anyone. He wants to bless everyone. He wants to bless everyone. Everyone heals. We bless all our viewers. God bless our India. From Jammu to Kanya Kumari. From West Bengal to Gujarat. From West Bengal to Gujarat. That everyone will know Jesus. That there will be a revival in our city. God will be placed Modi government into your hands. All the chief ministers into your hands. God give them heavenly wisdom and knowledge to God. Leave this country. The king's heart is in your hands. The way you want, you lead. We know you're in control of everything. That last time when there was an earthquake. Lord, we send them all into your hands. Lord, take care of them. Lord, we give all the believers into your hands. That they will not lose their courage. They will be revived and they will be a blight to many people. We give all the churches in their hands. We give all the pastors. Lord, they are working in the wilderness. They may not be disappointed. Fill them with your freshness. Fill them with your freshness. Lord, fill them, Holy Spirit. They may not go behind, but they go on for and forward. Let there be villages in every nuclear corner of the village. Lord, let our laborers be ready to do your work. we give all the believers in their hands let them be revived there will not be people who sleep but they will rise up and do your will thank you Jesus in Jesus name we pray hear an answer Amen every morning we come at 7 you two come together we will glorify God and sing Hosanna to the Lord love of God grace the Lord Jesus fellowship of the Holy Spirit be with all of us till the coming of Jesus everyone said Amen Amen tomorrow we will give the answer to the blessing till then God bless all of you Amen